नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Study With Deepak Sir. तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं सबसे पहले वो जान लें हमारे चैनल के बारे में कि हमारा चैनल है क्या। तो मित्रों, हमारे चैनल पे जो भी एग्ज़ाम भविष्य में आने वाले होते हैं उनसे संबंधित प्रैक्टिस सेट, मॉडल पेपर और अच्छी से अच्छी पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जाती है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, यूपी एसआई, बिहार एसआई और उत्तर प्रदेश लेखपाल और हाई कोर्ट का एग्ज़ाम बहुत निकट है, तो उससे संबंधित हम लगातार सेट आप लोग को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जो लोग नए हैं वो जाके वो सेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो नए लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मित्रों, हम लोग आज बात करने वाले हैं ट्रिपल सी एग्ज़ाम आप पास कैसे करेंगे। तो सबसे पहले इसी बात को लेके हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं कि ट्रिपल सी का जो एग्ज़ाम होता है वो 90 मिनट का होता है और इसमें 100 प्रश्न आते हैं, जिसमें से 50 ट्रू और फॉल्स के होते हैं और 50 बहुविकल्पी के होते हैं। तो मित्रों, आइए हम आपको बताते हैं कि ये एग्ज़ाम आप पास कैसे करेंगे और क्या तरीका होता है इस एग्ज़ाम को पास करने का। तो इस एग्ज़ाम में ए, बी, सी, डी आपको ये तीन चार प्रकार के ग्रेड दिए जाते हैं। आप इनमें से कोई भी ग्रेड पाइए वो फ़र्क नहीं करता, क्योंकि एग्ज़ाम में ये नहीं मांगते कि ए ग्रेड लाइए, बी ग्रेड लाइए, सी ग्रेड लाइए या डी ग्रेड लाइए। तो कोई भी ग्रेड लाइए, आप एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और यूपी गवर्नमेंट में तो 70% एग्ज़ाम ऐसे हैं जिनमें ट्रिपल सी बिल्कुल मान्य है। तो मित्रों, आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल सी को लेके है कि आपको पास कैसे करना है। ये मैं आपको तरीका यानी कि ट्रिक बताने वाला हूँ कि आप इसको कैसे पास करेंगे। तो सबसे पहले उन 50 प्रश्नों की बात करते हैं जो ट्रू फॉल्स के रूप में आते हैं। तो इनमें से अगर आपको कोई प्रश्न लग रहा है कि ये गलत है तो उसमें फॉल्स लगाइए, बाकी सब में आप ट्रू लगा के आइए। यानी 30 से 32 प्रश्न ऐसे होते हैं जो ट्रू होते हैं, बहुत कम प्रश्नों के फॉल्स होने की संभावना होती है। तो आपको अगर 5 प्रश्न आ रहे हैं तो उनको आप फॉल्स कर दीजिए, बाकी सब ट्रू कर दीजिए। तो ऐसी स्थिति में आपके 30 से 35 नंबर यहाँ से बन जाते हैं। बात करते हैं बहुविकल्पी की, तो 50 प्रश्न बहुविकल्पी के भी आते हैं। तो अगर उनमें से आपको कोई प्रश्न आ रहा है तो आप उसको टिक करिए, अन्यथा अगर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो आप ऑप्शन बी करके चले आइए। आपको 100% तो नहीं, लेकिन 70 से 80% वो ऑप्शन सही होता है। अब बात करते हैं ट्रिपल सी एग्जाम में एक ऑप्शन डी नंबर पे आता है, वो ऑल ऑफ अबव का आता है। तो ट्रिपल सी के एग्जाम में 5 से 7 प्रश्न ऐसे आते हैं जिसका ऑप्शन यही होता है ऑल ऑफ अबव, और ये ऑप्शन हमेशा हमेशा 100% सही होता है। तो आप इसको आंख मूंद के टिक करके आएंगे तो हमेशा आपका ये सही होगा। तो 5-6 नंबर आपके ऐसे मिल गए और 10 12 15 नंबर आपको वैसे मिल गए। अब एक ऑप्शन आता है बी नंबर पे, वो होता है बोथ ए एंड बी का। तो ये भी ऑप्शन 100% सही होता है। तो जिस प्रश्न में आपको ये ऑप्शन मिलता है उसको भी आप आंख मूंद के टिक कर सकते हैं। तो बात करते हैं क्योंकि ट्रिपल सी का एग्ज़ाम ऐसा होता है जिसमें 20 प्रश्न तो ऐसे होते हैं जो किसी को भी नहीं आते। तो ऐसी स्थिति में आपको करना क्या है, उस प्रश्न में आपको बी टिक करके चले आना है तो आपका वो हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। क्योंकि मैंने पिछले एक साल में तकरीबन 100 लोगों को इसी ट्रिक से पास कराया है। यहाँ आप हम इस, इस बात की गारंटी नहीं लेते कि आप ए ग्रेड लाएंगे, बी ग्रेड लाएंगे, लेकिन इस बात की गारंटी ज़रूर लेते हैं कि आप सी या डी में ए ग्रेड ज़रूर लेके आएंगे। तो मित्रों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था कि आपको ट्रिपल सी का एग्ज़ाम पास कर कैसे करना है। तो ट्रिपल सी के एग्ज़ाम को हमने बताया है पास करने का तरीका कैसे है। अगर आप सारे ट्रू करके आते हैं तो 30 नंबर आपको वहाँ से मिलेंगे और 10 प्रश्न तो आपको आते ही होंगे तो 40 हो गए। 5 प्रश्न आपके ऑल आप अबव वाले होंगे तो 45 हो जाते हैं और 10 प्रश्न आप इधर उधर से करके बी अगर टिक करते हैं तो 10-12 प्रश्न वैसे सही हो जाते हैं। तो इस तरह से आपके 55-60 नंबर हो जाते हैं और ट्रिपल सी एग्ज़ाम में पास होने के लिए 55 नंबर ही ज़रूरी होता है, जो आप कंप्लीट कर जाएंगे और इस एग्ज़ाम को क्रैक कर जाएंगे। तो मित्रों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। लगातार हमसे बने रहिए और आगे की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।